हेलो दोस्तों मेरा नाम है दिशा वेश्ट गौर्ड और आप देख रहे हैं जागरन जोज डाट कॉम और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ करेंट अफेस के क्वेश्चन्स और क्या क्वेश्चन्स बनाए जा सकते हैं और उनके सही जवाब क्या होंगे उनके बारे में भी बात करेंगे साथ इस वीडियो के एंड में एक सवाल आपको देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर देना होगा तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ चेन और इनोवेशन पार्टनर्शिप पर एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं वानिज्जी और उद्योग मंत्री पियूश गोयल और अमेरिके वानिज्जी सचिव जीना राइमोंडों के बीच नए दिल्ली में इस पर हस्ताक्षर किये गए और दोनों देशों के बीच नए व्यापार और निवेश के अवसरों को खोलने के लिए सहयोग पर चर्चा करने के लिए भारत अमेरिका वानिज्रिक वारता भी फिर से शुरू हो गई है अगला सवाल है चीन के राश्पती के रूप में किसे तीसरे कारेकाल के लिए चुना गया है थर्ड ट पिंग को तीसरी बार फिर से चीन के राश्पती के तौर पर चुन लिया गया है पिछले साल अक्टूबर में चीन की पीपल पार्टी की वाशिक बैठक का आयोजन किया गया था जिसमें नैशनल पीपल कॉंग्रेस में शी जिंग पिंग को शी शनीता चुना गया था शी 13 में पीपल रिपब्लिक ओफ चाइना के प्रेजडेंड शी जिंग पिंग बने थे और इसके साथ ही उन्हें चीन के सेंटर विलिटरी कमिशन का अध्यक्ष भी चुन लिया गया था अगला सवाल है कौन हाल ही में इंडियन एयर फोर्स की फ्रंट लाइन कॉमबैक यूनि के पश्चिमी शेत्र में फ्रंट लाइन कॉमबैक यूनिट की कमान संभालने के लिए उन्हें चुना गया है तीनों सेवाओं में किसी कॉमबैक यूनिट की कमान संभालने वाली वो पहली महिला होंगी और ग्रुप कैप्टन धामी को 2003 में एक हेलिकोप्टर पालेट के र परशो से शामिल किया गया है अगला सवाल है शेक मुहमद बिन अब्दुल रह्मान अल्थानी किस देश के नए प्रुधान मंत्री बने हैं कौन से देश के पी-एम वो बने हैं आपके ऑप्शन्स हैं कतर बहरीन ओमान संयुक्त अरब अमिरात यानि यू ए इसका सही जव रह्मान अल्थानी को देश का नए अप्रुधान मंत्री नयुक्त किया है शेक ख मुहमद बिन अब्दुल रह्मान अल्थानी ने शेक खालिद भिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल्थानी का स्थान लिया है 2016 से शेक मुहमद विदेश estimates के रूप में काम कर रहे हैं क एगला सवाल है उन्निसवी बिम्स्टेक मंत्री स्तरिये बैठक की अध्यक्षता कि देश में के द्वारा की गई आपके ऑप्शन्स हैं भारत बंगलादेश थाइलांड और भूतान इसका सही जवाब है थाइलांड ऑप्शन सी विदेश राजमंत्री डॉक्टर राजकुम रंजंश के दौरान मंत्रियों ने कोर बिम्स्टेक सिटम के लिए प्रुक्रिया के नियमों सहथ कई दस्तावेजों को मझोरी दी विम्स्टेक साथ दक्षिन एशियाई और दक्षिन-पूर्व एशियाई देशों का एक अंतराश्ट्य संगठन है और इसकी स्थापना 6 जून 1997 1997 को बैंककॉक घोशना के माध्यम से की गई थी इसका मुख्याल है धाका में है अगला सवाल है नेपाल के तीसे राश्पती के रूप में किसे चुना गया है आपके ऑप्शन्स हैं शेर बहादूर देवबा सुभाष चंद्र नेंब पोडेल ने जीत हासल की है उन्हें नेपाल के तीसरे राश्पती के रूप में चुना गया है पोडेल ने इस चुनाव में अपने प्रतिद्विंदी सुभाष चंद्र नेंबांग को हरा दिया वो मौझूदा राश्पती विद्यादेवी भंडारी का स्थान लेंगे ने 1999 से 2002 तक नेपाल के घ्रह मंत्री और उप्रधान मंत्री भी रहे थे इनका जन्म 15 और 1944 को तन्हों नेपाल में हुआ था अब बात करते हैं पिछले वीडियो के सवाल की पिछले वीडियो में आपसे सवाल पूछा गया था में घाले में ग्यार्वी विधान सभा का निर्व थामस ए संग्मा में घाले के ग्यारवी विधान सभा के निर्विरोध अध्यक्ष के रूप में थामस ए संग्मा को चुना गया है मुख्यमंत्री कॉन्राट के संग्मा के नेद्रित वाली में घाले डेमोक्रेटिक एलाइंस यानी MDA सरकार को 45 विधायकों का समर्थन प्र और स्ने आव भालूंग धार ने उपमुख्यमंत्री के रूप में शपत ली नेशनल पेपल पार्टी को भारत में एक राश्ट्य पार्टी का दरजा प्राप्त है जो मुख्य रूप से में घाले राज्यमे केंद्रित है जुलाई 2012 में एंसीपी से अलग होकर पीए संग् पताएंगे आपका option है आपके सवाल है पांच दिवेसिये ये शांग उत्सव किस राज में आयोजित किया जा रहा है कौन सा ऐसा स्टेट है जहां पे इसको आयोजित किया जा रहा है और आपके options हैं बिहार मनेपूर असम राजस्थान अगर आपको सही जवाब पता है झाल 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 झाल